आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ Apaar ID Kya Hai और कैसे काम करता है। अगर आप स्टूडेंट हैं और छात्र हैं, अगर आपके पास Apaar ID नहीं है तो आप बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। तो आपको एक Apaar ID बनवा लेना चाहिए, ठीक है। क्योंकि कहीं पर अगर एडमिशन करवाते हैं, जैसे आधार कार्ड ज़रूरी हो गया है, उसी प्रकार से अगर स्टूडेंट हैं तो आपके पास Apaar Card होना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आपके पास आकार Apaar Card नहीं है तो आप यहाँ पे कहीं पे एडमिशन भी नहीं ले पाएंगे। तो Apaar Card बनवाना बहुत ही ज़रूरी है। देख सकते हैं, your gateway to a seamless digital academy journey, APAAR ID help in seamless integration of skill experience in credit based system. About APAAR, यहाँ पे अपार के बारे में इसको अच्छे से पढ़ लेना है। अगर आपको इंग्लिश नहीं आती है तो इसको यहाँ से कॉपी कर लेना है और हिंदी ट्रांसलेट करके आप इंग्लिश में पढ़ सकते हैं, हिंदी में, ठीक। इस प्रकार से आपको पढ़ लेना है। देखिए, how to education, parents consent submitted, ये सारी Aadhaar ID generated, upload to DigiLocker. तो इस प्रकार से आप, आप यहाँ पे आधार का आधा, Apaar ID आपको बनवा, आधार कार्ड नहीं, Apaar ID आपको बनवा लेना। बनाने के लिए आपको क्या करना है, अबाउट रिसोर्सेज बहुत सारे ऑप्शन, हेल्पलाइन नंबर, अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो हेल्पलाइन नंबर पे भी कॉल कर सकते हैं। उसके यहाँ पे आप फ़ायदे भी पढ़ सकते हैं, क्या-क्या यहाँ पे फ़ायदे होने वाले हैं। तो आपको यहाँ पे एक Apaar ID, अगर स्टूडेंट हैं आप, तो आपको यहाँ पे Apaar ID ज़रूर बनवानी चाहिए। मैं, मैं जो बता रहा हूँ आपको, ठीक है, मेरे हिसाब से, क्योंकि एक आधार कार्ड जैसे होता वैसे अप-, Apaar ID भी आपको बहुत ही ज़रूरी है। समझ गए आप मेरी बात को? तो इसलिए आपको एक Apaar ID ज़रूर बनवाना चाहिए, ठीक है। सिंपल से हम क्या करेंगे, लर्न how to, इस प्रकार से आप यहाँ पे जाकर, अगर आप नहीं बना पाते हैं, किसी जनसेवा केंद्र में जाएंगे, वहाँ पे भी आप उनसे कैसे कर करके भी बनवा सकते हैं। बाकी अपार वीडियो देख सकते हैं, यहाँ पे कैसे बनाना है, क्या है, सारी जानकारी आपको इसी वेबसाइट पे मिलने वाली है, ठीक है। तो इस प्रकार से यहाँ पे आप how to get are student be a part of APAAR creating by unique ID, इस प्रकार से आपको यहाँ पे आईडी क्रिएट कर लेनी है, ओके। तो Apaar ID बहुत ही ज़रूरी है, आपको Apaar ID बनवाना चाहिए, ओके। <clears throat> चलिए, वीडियो कैसी लगी कमेंट आप ज़रूर करिएगा, आपके कमेंट।